लाइफ में है टेंशन तो भगवत गीता बताएगी सॉल्यूशन। Gita GPT से पूछिए जिंदगी का हर सवाल और उसका मिलेगा जवाब। कभी-कभी जिंदगी की मुश्किलें हमारा ऐसा इम्तिहान लेती है कि हमें कोई रास्ता नहीं सूझता। अक्सर हम ये कहते सुने जाते हैं कि दिमाग काम नहीं कर रहा। इसी का सॉल्यूशन लेकर आए हैं Gita GPT. तो आइए इस वीडियो में जानते हैं नए Gita GPT के बारे में। ये वीडियो बहुत ही नॉलेज भरा होने वाला है, तो हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहें। Welcome to smart info. वर्तमान में Artificial Intelligence AI का जमाना है। इंटरनेट, विज्ञान, मेडिकल एजुकेशन, हर जगह पर AI युक्त रोबोट्स और मशीनें काम संभाल रही हैं। हाल ही में एक नया AI चैटबॉट chat GPT भी आ चुका है, जो गूगल को टक्कर दे रहा है। अब इसी क्रम में गूगल के एक इंजीनियर ने Gita GPT नाम का एक चैटबॉट भी लॉन्च कर दिया है। सबसे पहले हम ये जानते हैं Gita GPT चैटबॉट आखिर है क्या। इस चैटबॉट को बेंगलुरु स्थित गूगल सॉफ्टवेयर इंजीनियर सुरूक साई विनीत ने डेवलप किया है। वह स्वयं भी भागवत गीता से प्रेरित है। उन्होंने AI का प्रयोग करते हुए इसे डेवलप किया है। कंपनी द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह एक Artificial Intelligence युक्त चैटबॉट है। यह Open AI के chat GPT थ्री मॉड्यूल पर काम करती है। इसके जरिए आप एक आसान इंटरैक्टिव तरीके से अपने जीवन की समस्याओं को सुलझा सकते हैं। अब हम Gita GPT के काम करने के तरीके को जानते हैं। यह एक chat GPT टूल है जो भगवत गीता से संबंधित सभी सवालों के उत्तर देता है। आप अपने जीवन में संबंधित सभी समस्याओं के हल इस टूल की सहायता से पा सकते हैं। कुल मिलाकर अपने भगवत गीता को जानने और समझने के लिए आपको किसी अन्य किताब या टूल की जरूरत नहीं है। आप इससे बात करते हुए भी सब कुछ जान समझ सकते हैं। इस टूल के फायदे के साथ कुछ सीमा भी है, वो भी जान लेते हैं। यह टूल वैसे काफी उपयोगी है, परंतु इसकी कुछ सीमाएं भी हैं। यदि आप इस टूल से गीता के अतिरिक्त अन्य चीजों के बारे में पूछेंगे तो ये नहीं बता पाएगा। वास्तव में देखा जाए तो इस टूल का उपयोग केवल गीता को समझने के लिए किया जाना चाहिए। अगर आप भी चैटबॉट Gita GPT का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप www.gitagpt.in वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यह आइडिया कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही नॉलेज भरी वीडियोस आपको इस वीडियो के अंत में और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे, तो वो चेक करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।